Integration of cos two x या cos four x, cos eight x, cos e x, कुछ भी आपको दे रखा है तो आप इंटीग्रेशन आसानी से कर पाएंगे इस वीडियो को देखने के बाद। चलिए हम इसकी शुरुआत करते हैं। दोस्तों हम जानते हैं कि हमारा कोस का इंटीग्रेशन क्या होता है, साइन एक्स प्लस कांस्टेंट, ठीक है। तो यहाँ पर हम दोस्तों ऐसे समझ लें कि यदि इसके साथ ए और आ जाए, जैसे यहाँ पे हम जनरली बात कर लें जनरल फॉर्मूले की कि कोस ए एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा, जहाँ आपका ए एक कांस्टेंट है, ठीक है। तो बिल्कुल सिंपल है दोस्तों, कोस का इंटीग्रेशन आपका साइन होता है, यहाँ पे ए एक्स है तो ए एक्स आ गया। ये जो कांस्टेंट है ये दोस्तों इसके डिवाइड में आ जाता है। इसको हम किसके द्वारा करते हैं, अपना सब्सटीट्यूशन मेथड के द्वारा करते हैं, यदि डिटेल में बात करें तो। और जनरली आप ऐसे समझ सकते हैं कि जो कांस्टेंट होता है वो आपका डिवाइड में आ जाता है। अब यहाँ पे ए की जगह कितना है, यहाँ से देखो टू है, तो यहाँ पे कोस टू एक्स का इंटीग्रेशन क्या हो गया, साइन टू एक्स। देखिए कोस का साइन, यहाँ टू एक्स है तो टू एक्स आ गया, जो कांस्टेंट है वो आपका डिवाइड में आ गया, साथ में सी। ओके, तो इस तरीके से हम यहाँ पे आसानी से अपना इंटीग्रेशन को समझ सकते हैं।